पुण्य सलिला मां नर्मदा के प्रकट उत्सव पर्व के पावन अवसर पर जहां नर्मदा घाटों पर जन सैलाब देखने को मिला, वहीं सड़कों और मुख्य सड़क मार्गों पर चुनरी लेकर जा रहे श्रद्धालुओं की आस्था देखने को मिली। सुबह से ही श्रद्धालु बड़ी संख्या में उपस्थित होकर पहले से तो चुनरी यात्राओं में शामिल हुए, फिर पैदल यात्रा करते हुए नाचते गाते झूमते अपने अपने समीपस्थ नर्मदा घाटों पर पहुंचे। इन घाटों पर विशेष भीड़ देखने को मिली, जैसे तेंदूखेड़ा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले प्रमुख रूप से ककरा घाट, बिलथारी, थरेरी, बारासिमरिया, हीरापुर, बारह घाटों पर चुनरी चढ़ाने के लिए श्रद्धालु पहुंचे। साथ साथ पूजन अर्चन करने के लिए भी श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी। मुख्य भीड़ ककरा घाट पर देखने को मिली। यह घाट सुविधा की दृष्टि से तेंदूखेड़ा, गाडरवारा और रायसेन जिले के ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को काफी नजदीक पड़ता है। यहाँ पर तेंदूखेड़ा के हरसिद्धि मंदिर परिसर, नर्मदा मंदिर परिसर, वार्ड क्रमांक 11 और वार्ड क्रमांक 15, कठोतिया एवं रमपुरा, मदनपुरा, पिपरवानी, खमरिया, बरांजग्वारी ग्रामों से चुनरी यात्राएं निकाली गईं, जो ककरा घाट पहुंची। पूजन अर्चन अभिषेक के उपरांत चुनरी चढ़ाई गई। श्रद्धालु महिलाओं द्वारा अपनी अपनी चुनरी को जोड़कर अलग अलग विशाल चुनरी का रूप दिया। सड़क मार्गों पर हुई जय जल, चाय, खीर, खिचड़ी प्रसादी की व्यवस्था और सड़क मार्गों पर जगह जगह श्रद्धालुओं के लिए व्यवस्था दिखी। ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के द्वारा ये व्यवस्थाएं बनाई गई। लोग अपने अपने स्तर से स्टॉल लगाकर चुनरी लेकर जा रहे श्रद्धालुओं के स्वागत में संलग्न बने रहे। वहीं तेंदूखेड़ा के सेवाभावी विभिन्न विभागों के कर्मचारियों द्वारा भी श्रद्धालुओं को खिचड़ी प्रसादी की व्यवस्था की गई थी। विद्युत विभाग ने सुनहटी तिगड्डा के समीप खिचड़ी प्रसादी की व्यवस्था की थी, जिसमें सभी सेवाभावी युवा संलग्न बने रहे। इस मौके पर ए ई संदीप डोडे ने श्रद्धालुओं से निवेदन किया कि यह हम सब लोगों का सौभाग्य है जो हमारे लिए मां नर्मदा का पावन तटीय क्षेत्र प्राप्त हुआ है। नर्मदा घाटों को साफ सुथरा बनाएं और वृक्षारोपण को बढ़ावा देवें। दीपदान एवं आरतियों की होड़ रखी। पुण्य सल्ला मां नर्मदा कलयुग में साक्षात स्वरूप में होने के साथ साथ मोक्षदायिनी और मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहलाती है। इनकी कृपा से ही हजारों लोगों को प्रतिदिन रोजगार के अवसर मिलते हैं। इनका जीवन भी नर्मदा के तटीय क्षेत्रों से चला करता है। नर्मदा घाटों पर शाम के समय हजारों की संख्या में दीपदान करने के लिए श्रद्धालु पहुंचे। घाटों को सुंदर विद्युत साज सज्जा के साथ सजाया गया। वंदन तोरण द्वारों से पुण्य सलिला के तट सुंदर दिखे तथा दिन भर विशाल भंडारों का आयोजन हुआ। तेंदूखेड़ा से पतिराम पटेल की रिपोर्ट।